अगर आप अपने घर में बैककप और स्टैंड बाइ पावर सिस्टम को स्मूथ और अनिंट्रॉप्टेट बनाना जाते हैं तो ये काम जरूर करें अगर आप अपने घर में जनरेटर और यूपियस इंस्टाल करना चाते हैं तो उससे पहले क्वालिटी और लोड जरूर चेक कर लें मेक शूर करें के हर फ्लोर पर सेपरेट यूपियस लगे सिस्टम की लॉग लास्टिंग के लिए सारी बैटरी एक ही कंपनी की होनी चाहिए अगर घर बड़ा है तो यूपियस की वाइरिंग सेपरेट करवाएं मेक शूर करें के जनरेटर और यूपियस की वाइरिंग की इंस्टालेशन किसी एक्सपर्ट से कराएं जनरेटर के शूर से बचने के लिए कनोपी ज़रूर लगाएं अगर आप अपने घर में बिजली की बैक अप और स्टैंड बाई पावर सिस्टम को अनिंट्रॉप्टेड और स्मूथ रखना चाहते हैं तो ये काम बिलकुल मत करें अगर आप नॉइस पॉलूइशन से बचना चाहते हैं तो जनरेटर को कनोपी के बगाएर बिलकुल भी इंस्टॉल मत करें क्रस्ट फेक्टर से बचने के लिए यूपिस वाली स्विच सॉकेट को जादा लोड से अटाच मत कीजे यूपिस के साथ डिफरेंट कंपनीज की और डिफरेंट अंपियर रेटिंग की बैटरीज मत कनेक्ट करें